वेब सीरीज से बोर तब होता है जब उसका concept बोरिंग हो आज की टॉप 10 सीरीज सिर्फ इंटरस्टिंग नहीं लेकिन आपको अपने concept से सोचने के लिए मजबूर करेगी भाई साब अभी का रिवीव हम करेंगे नेट्फिक्स पर अवेलेबल टॉप 10 यूनीक concept वेब सीरीज एक आइलेंड पर समर कैम जहां कुछ सूपर नैचरल और फुल ओन टीनेज ड्रम सीरीज की IMDb पर सिर्फ 5.4 रेटिंग है जिससे मुझे तो ये क्लियर हो गया पूरी तरह IMDb के रेटिंग्स पे भरोसा नहीं किया लेकिन अगर आपने उसकी नहीं सुनी तो आपसे सब कुछ चीनेगा वो भी तडपा तडपा के लाइफ को नर्ग बना के इसलिए चुप चाप जो ये एप कहता है वो करना पड़ेगा बहुत ही यूनीक कॉंसेप के साथ दो पॉजिटिव और दो नेगेटिव रेड रोस 8 episodes 40 minutes, starting में आपको लगता है कि कुछ तो सूपर नाच्रल और भूतों की कहानी है लेकिन धीरे धीरे ये कुछ रियालिटी में कनवर्ट होती है और जो कुछ भी ये एप अपने यूजर से करवाता है वो बहुत ही कनविंसिंग लॉजिकल लगता है लेकिन अगर आपने बहुत सी mystery thriller देखी है तो आप बहुत आसानी से चच कर लोगे कि ये आप के पीछे रास क्या है teenage time में jealousy, ego ये सब बहुत common होता है और series ने बहुत अच्छी तरह से दिखा है पस series के screenplay में कई जगाओ पे loopholes है एक interesting कहानी चल रही है उसके बीच में कुछ भलता ही story घुसा देते है अब वो बताऊंगा तो spoiler हो जाएगा series के अंदर कुछ idle scenes है लेकिन concept series की mystery आपको end तक जरूर बांद के रखेगी अगर आपकी life जंड हो चुकी है तो एक ऐसा massage center है जो आपको मार के आपका duplicate बनाएगा जो आपसे कहीं गुना बहतर हो लेकिन क्या महसूस हो रहा है खुशी ये अपने hero को नहीं मार पाते अब एक life को दो लोग कैसे जीएंगे तीन positive और एक negative point के साथ 2019 की living with yourself 25 minutes each 8 episodes एक minute भी बोर नहीं किया लेकिन लेकिन जटे और साथवे episode में ग्यान बाटने क्यों लग जाती है सिरीज सब कुछ तो अच्छा चल रहा था wall root की acting बंदे ने दोनों साइट से क्या तबा के must acting किये और फिर दोस्ती, jealousy, इंसानियत ये सारे human relationship के emotions बहुत ही beautiful तरह से खाया इन सब के ऊपर आता है situational comedy, बहुत ही mature और वो बचकान comedy की तरह बिलकुल नहीं चब ये एक दूसरे के साथ होते है, अगेंस्ट होते है दोनों में मज़ा आता है, family के साथ नहीं देख सकते है लेकिन एक try इस series को देना तो बनता है भाई कुछ तो supernatural जंतर मंतर हुआ इस town पे एक गुफा में कई लोग घुसते तो है लेकिन नंगे बहार आके मर जाते है सुदने में जितना अजीब है, web series भी कुछ वैसी ही है एक positive और दो negative point के साथ 2022 की fearia the darkest light कुछ web series सिर्फ कुछ ही लोगों के लिए होती है series fantasy, thriller, mystery, crime, horror, पूरा cocktail है अगर आपको supernatural web series पसंद है तो first episode से ही आप चिटक जाओगे इसको सवाल की इन सब की मौत हुई कैसे और वो अजीबों गरीब animal है क्या negative के अगर बात करें जब सवालों की जवाब आपको मिलते हैं मैं personally satisfied नहीं हुआ क्योंकि मैं बहुत ही ज़्यादा patience रखके पचास मिनिट के आठ एपिसोड क्रोस करके बस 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 कुछ ज़्यादा बोलूँगा spoiler हो जाएगा अगर आपके अंदर mystery solve करने का कीडा बसा है तो ही इस web series को शुरू करना बहुती ज़्यादा disturbing, dark और violence और nudity scenes की वज़े से ये 18 प्लस है नंबर 6 पे बहुत बड़ा surprise था मेरे लिए fantasy, drama, mystery का perfect cocktail है दो positive और एक negative के साथ two seasons, the order teenagers के लिए तो 100% must watch है बस आपको अपना logic पूरी तरह side रखना है Jack Morton जो की एक blue rose की secret society join करने के लिए बहुत excited रहता है, नए दोस बनते है कुछ दुश्मन बनते है, ultimately सबको super power चाहिए ये secret society join करके एक ऐसी mystery solve करने है जिसमें बहुत ज़्यादा खत्रा है जान भी जा सकती है, दो season में से first season हिंदी में available है supernatural fantasy दुनिया में अगर आपको mystery solve करना पसंद है तो ये आपके लिए must watch है हर दिन हर सुबे उटते ही आप अपने माँ, बाप, भाई, बेहन, दोस्तों के शरीर में उठ रहे हो मतलब आपको एक दिन के लिए past में जाके उनकी life जीनी है और ये सारा चक्र व्यू है murder mystery solve करने के लिए दो positive और एक negative point के साथ 2022 की supernatural friction 7 lives of Leah मेरा challenge है आपको पहला episode खतम करो उसके बाद आप अपने आपको रोक नहीं पाओगे पूरी series खतम करने के लिए और जब मैं इतना excited रहता हूँ तो मुझे end चाहिए आखरी episode में जो मुझे नहीं मिला लेकिन season 2 के लिए बहुत excited हूँ क्योंकि सभी character से मैं पूरी तरह connect हो चुका था पाप लेवल की acting और डिरेक्टर की storytelling भाई सहाँ एक पॉइंट पे मैं खुद excited था कि आप दूसरे दिन किसके शरीर में जाने मिलेगा और उसके बाद कहीं सारे embarrassing situation लिया किस तरह से handle करती है और सबसे important इजमियल को मार के दफनाया किसने सिर्फ 7 episodes 45 minutes each सिरीज में कई सारे adult और masturbating scenes है अपनी gcbt boring life से beyond अगर जाना है तो ये आपके लिए must watch दूर शहर से एक family अपनी आउकाद से भी उपर आली शान घर खरिती है लेकिन इस घर में dark secret है जिस वज़े से neighbors अजीब बिहेव कर रहे है सिर्फ पहला episode देखो आपको ऐसा hypnotize करेगी आप छोड़ ही नहीं पाओगे family अमीर तो है लेकिन क्या फाइदा उस अमीरी का अगर हर second आपको लगे कि कोई मुझे छुपके से देख रहा है सिर्फ हर 15 मिर्ट में आपको ऐसा गूगली फेकती है भाई ये तो main character था इसको कैसे मार दिया और ये sudden कहानी में twist आना आपको engage करके रखता है end तक 10 के character के साथ आगे क्या होगा मैं पूरी तरह उसका character बन चुका था सिरीज में sexual intimating scenes है family के साथ देखना मुश्किल है बाई सहाब ये किस दुनिया में लेके चले गए थे ये लोग मुझे Stranger Things के बाद काफी टाइम बाद अनोखी sci-fi mystery दुनिया जो real दुनिया की तरह है लेकिन घटनाए ऐसी अजीब हो गरीब हो रही है आप पूरी तरह hypnotize हो जाओगे इसके अंदर इस पूरे list की सबसे best cinematography तीन positive और एक negative point के साथ 2 seasons sense 8 सबसे पहला positive point एक favorite character नहीं बता सकता मैं क्यूंकि हर किसी के साथ connection हो रहा है मेरा दुनिया में 8 अलग strangers है जो अपने thoughts और life में होने वाले सबी घटनाओ से connected है ये connection outstanding cinematography से दिखा है intense thriller की series के बारे में कुछ भी बताना spoiler होगा लेकिन suggestion बस यही है कमजोर दिलवालों के लिए बिलकुल भी नहीं है क्योंकि ये आपके दिमाग में घुर सकती है matrix reloaded के creators की तरफ से ये series है तो obviously इसकी mystery आपको end तक बांद के रखती है top 2 series से पहले अगर हमारी सोच कही match होती है तो इस वीडियो को like, dislike आपको जो सही लगे वो कि एक plane 191 passenger साड़े 5 साल तक इस दुनिया से गायब एक दिन अचानक से plane और सभी passengers वपस आते हैं आगे क्या होगा इनके साथ कि आपको देखना होगा super natural drama 3 seasons के साथ manifest series 2 सवालों पे टिकी है जो आपको चिपका के रखेगी इस पूरी series में ये super natural अजीबों करीब घटना कैसे हुई और आब इन 191 passenger को इससे कैसे deal करना है इतनी जादा कहानिया एक साथ चलती है इतना जादा material है series में 30-40 seasons बन जाए इसके इसलिए ये series सिर्फ और सिफ उनी के लिए जिसके पास बहुत ज़्यादा टाइम है लेकिन फिर भी कहीं पर भी खीची हुई ने लगती हर 5 मीट में नई कहानी और एक पॉइंट बे मैं हर character से relate कर रहा था मैं इसकी जगा होता तो 5 साल बाद वापस अपनी life में आता तो मेरे अपने मुझे किस तर एक्सेप्ट करते Animal movie देखने के बाद आपकी brutal action की भूक नहीं मिट रही तो चलिए जपैन की anime revenge story देखने के लिए एक ऐसी adventure journey देखने मिलेगी जिसका एक एक frame masterpiece से कम नहीं slow motion में दात का तूटना, blood भाहर निकलना, हटियों का तूटना, आतडिया भाहर आना परम आनत का अनुभव होगा आपको कोई रहम की भीक नहीं मिलेगी, सीधा samurai तलवार से गले कटेंगे हाली में नेट्फिक्स पर रिलीज हुई, ये टॉप क्लास की हिंदी डविंग के साथ 27,000 लोगों ने इसे average 8.9 की rating दिया है 45 minutes के 8 episodes blue eyes समो रहा है इस वीडियो को like करके YouTube algorithm को ज़रूर बताना कि आपने quality content, unique concept पर देखना शुरू कर दिया है 2023 की top 20 Indian web series के लिए right वाले वीडियो को और previous वीडियो के लिए left वाले को click करे, thank you so much, love you, take care, bye bye